हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ जो टेक्सटाइल बिजनेस में काम करता है और आप लोगों को सभी को पता ही है Trident के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो देखो यहाँ पर से आज के दिन इसमें अपर सर्किट देखने को मिल रही है, कल के दिन पिछले वाले कल के दिन भी अपर सर्किट देखने को मिलती थी टेन परसेंट की। तो इसके पीछे की वजह क्या है वो आप लोगों को बताऊँगा। क्या आप लोगों को इसमें बाइंग करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए, आप लोगों को क्या करना चाहिए वो भी आप लोगों को बताऊँगा। आज के दिन कंपनी के परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिल रहा है एनएसई इंडेक्स के अंदर और बीएसई इंडेक्स के अंदर, वो भी आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो तो देखते रहना, आप लोगों को hundred and ten percent video अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले Trident की बात की जाए तो Trident में यहाँ पर आप लोगों को अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। आज के दिन दस परसेंट की अपर सर्किट चल रहा है। पिछले पाँच दिन में, पिछले दिन मतलब कल के दिन यहाँ पर से आप लोगों को अपर सर्किट लास्ट लास्ट में यहाँ पर से अपर सर्किट देखने को मिली थी। यहाँ पर इस वाली जगह पर आप लोगों को अपर सर्किट देखने को मिली थी और उसके बाद आज फिर से अपर सर्किट लग गई है, ठीक है। तो यहाँ पर पिछले पाँच दिन में इस कंपनी ने अठारह परसेंट तक का अठारह परसेंट तक का इस कंपनी ने रिटर्न दे दिया है और यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि और भी ज़्यादा ऊपर जा सकता है एक से दो दिन के लिए। वो क्यों आप लोगों को बताता हूँ। तो यहाँ पर से हम बात करें इसका जो रिज़ल्ट है इसकी वजह से यहाँ पर से आप लोगों को इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो पंद्रह तारीख पंद्रह मई को रिज़ल्ट आने वाला है, आज हुई है ग्यारह मई। तो यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ याद रखनी है, टोटल आप लोगों के पास तीन दिन है, ग्यारह बारह तेरह और चौदह, ठीक है। तो ग्यारह तो चला गया और उसके बाद बारह और तेरह और चौदह, तो तीन दिन आप लोगों के पास, तीन दिन में आप लोगों को हो सकता है कि अपर सर्किट देखने को मिले तीनों के तीनों दिन में। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों को बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर बाय मत कर लेना। आप लोगों को हो सकता है कि ऑपरेटर्स ऑपरेट कर रहे हो ये शेयर में और फंस भी सकते हो। कंपनी फंडामेंटल बहुत ज़्यादा अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए जाती हो तो कोई भी दिक्कत नहीं है। पर जो शॉर्ट टर्म वाले है, ट्रेडर्स है और वो ऐसा सोच रहे हैं कि स्विंग ट्रेडिंग या ऐसा कुछ कर लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है इस स्टॉक के अंदर। हो सकता है कि इसकी एक्सपेक्टेशन, रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है और हो सकता है एक्सपेक्टेशंस के मुकाबले अच्छा परफॉर्मेंस देता है तो चलो कोई दिक्कत नहीं होगी, पर जो बुरा परफॉर्मेंस हो जाएगा तो इस शेयर में लोअर सर्किट लगना चालू हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आप लोग बेच भी नहीं पाओगे शेयर, ये चीज़ याद रखना, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अपर सर्किट लगने की वजह यहाँ पर यही है कि जो इसका रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट का जो डेट अनाउंस हुआ उसके बाद ही यहाँ पर से अपर सर्किट लगना चालू हो गई पिछले दो दिन से। तो यहाँ पर आप लोग ये चीज़ ध्यान में रखनी है। अभी हम बात कर लेते हैं आज के दिन एनएसई में कैसी हलचल है इस स्टॉक के ऊपर।
देखो यहाँ पर से आप लोगों को Trident लिमिटेड के ऊपर आ चुके हैं। आज के दिन 10 परसेंट की अपर सर्किट और 1.5 रुपीज़ बढ़ाए। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों को लास्ट में एक ट्रिक मैं बताने वाला हूँ जिससे आप लोगों को फ़ायदा हो सकता है, आप लोग स्विंग ट्रेडिंग या कुछ करना चाहते हो तो। तो देखो यहाँ पर से क्या होगा, हाँ सबसे पहले आज के दिन कैसा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। आज के दिन fifty six percent, fifty six, fifty five percent की डिलीवरीज देखने को मिल रही है, जो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। नॉर्मली इतनी ज़्यादा डिलीवरीज देखने को नहीं मिलती है, ये चीज़ याद रखना। नॉर्मली इस कंपनी के अंदर 40 परसेंट के आसपास की डिलीवरीज देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आप लोगों को डिलीवरी परसेंटेज अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। कंपनी का जो यहाँ पर से इन्फॉर्मेशन देखोगे तो मंथली अपडेट में आ, आप लोग देखोगे तो ये देखो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है। और देखो यहाँ पर से मैं ये जो मेन जो आ, इसमें दिक्कत क्या है पता है, यहाँ पर जो कंपनी है रिजल्ट तो देने वाली है, उसके साथ साथ डिविडेंड भी देने वाली है और अदर बिजनेस मैटर भी बात करने वाली है कंपनी। तो यहाँ पर से यही यही सिचुएशन, मतलब डिविडेंड कितने का रहेगा, कंपनी रिजल्ट कैसा दिखाएगी और उसके साथ साथ ये अदर बिजनेस मैटर्स में ये कंपनी क्या कहने वाली है, तो इसी की वजह से यहाँ पर से बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट करके हुआ, आ, मतलब क्रिएट हो रहा है और उसी हाइप की वजह से यहाँ पर से आप लोगों को अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिल रहा है। और कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड भी देती है, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी डिविडेंड नहीं देती, कंपनी का डिविडेंड अमाउंट भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो रहता है। देखो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, आप लोगों को डिविडेंड देख सकते हो, टोटल अठारह पैसे पर शेयर और नौ पै नब्बे पैसे पर शेयर, नब्बे पैसे पर शेयर दो हज़ार उन्नीस में दिए थे। 2020 की बात करें, लॉकडाउन जैसी सिचुएशन में भी इस कंपनी ने अठारह पैसे का डिविडेंड दिया था। तो ये भी आप लोगों को चीज़ें ध्यान में रखनी होती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो share holding pattern excellent share holding pattern है और आप लोग देख सकते हो seventy three point zero two percent का शेयर होल्डिंग पैटर्न है दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस की, दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस की बात की जाए तो, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का जो परफॉर्मेंस है अभी तक का कैसे रहा है उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर से आप लोगों को जो कंपनी का परफॉर्मेंस तो दिखाऊंगा, उसके साथ साथ आज के दिन कितनी बड़ी बड़ी क्वांटिटी में डिलीवरीज उठाई गई है Trident के अंदर वो भी आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखो यहाँ पर से Trident की बात की जाए दस परसेंट की अपर सर्किट, और यहाँ पर आप लोगों को नीचे की तरफ चलते हैं तो नीचे की तरफ आप लोगों को देखने को मिल जाता है इसमें वॉल्यूम के आज के दिन का वॉल्यूम आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा वॉल्यूम है। और उसके साथ साथ यहाँ पर से आप लोग नीचे की तरफ लेकर चलता हूँ, अभी इसकी बुक वैल्यू से बहुत ज़्यादा ऊपर चल रहा है, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और बुलिश बताया जा रहा है शेयर को, यहाँ पर टेक्निकल्स आप लोग देखोगे तो आप लोग बुलिश देखने को मिल रहा है शेयर। और उसके साथ साथ यहाँ पर से नीचे की तरफ कंपनी का आज के दिन आप लोग देखोगे तो पिछले दिन मतलब आ, पिछले दिन का आप लोग वॉल्यूम देखो बहुत ही ज़्यादा का वॉल्यूम अभी चल रहा है और डिलीवरी क्वांटिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी चल चल रही है कंपनी के अंदर। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है, ठीक है। अभी आप लोगों को मेन, मेरे को मेन चीज़ बतानी है जो इसका कंपनी का प्रॉफिट और वो सारी चीज़ें बतानी है।
तो कंपनी यहाँ पर से रेवेन्यू के ऊपर आ चुके हैं और रेवेन्यू की बात की जाए तो कंपनी ने यहाँ पर से जो मार्च में लॉकडाउन की सिचुएशन थी उसको यहाँ पर से फेस करते हुए यहाँ पर फिर से जो पिछले दिसंबर में 2019 के दिसंबर में जो सिचुएशन थी उसको भी रिकवर करते हुए उसके ऊपर चला गया है। और आने वाले समय में मतलब ये जो दो हज़ार इक्कीस का मार्च क्वार्टर का जब रिज़ल्ट आएगा तो यहाँ पर यह है पॉसिबिलिटी है कि जो ऐसा कुछ रिज़ल्ट का कैंडल बनता है तो आने वाले समय में बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकती है इस शेयर के अंदर। और अभी हम बात करते हैं रेवेन्यू, तो भाई रेवेन्यू तो अच्छा है पर उसको प्रॉफिट में कितना कम कन्वर्ट कर पा रही है कंपनी। तो प्रॉफिट की बात की जाए, नेट प्रॉफिट कांस्टेंट कंपनी का बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म मतलब मीडियम टर्म वन ईयर की बात करें तो, और लॉन्ग टर्म के लिए ये बेस्ट शेयर में से एक मेरे को लग रहा है पर्सनली मैं बताऊँ तो। और यहाँ पर से इनकम स्टेटमेंट देखोगे तो इनकम स्टेटमेंट में आप लोगों को पता चलेगा कंपनी के अभी इंटरेस्ट तेरह करोड़ रुपए के आसपास कर रही है पे, और बारह करोड़ रुपए का, एक सौ बारह करोड़ रुपए का कंपनी का रेवेन्यू नेट प्रॉफिट है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं इसका ईयरली हाफ ईयर का। यहाँ पर हम बात करें तो कंपनी का यहाँ पर भी इंटरेस्ट तो देना पड़ता ही है कंपनी को बहुत ज़्यादा, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है, कंपनी को इंटरेस्ट देना पड़ता है। बोरोइंग थोड़ी बहुत होगी, इसकी वजह से बैलेंस शीट के ऊपर देख लेते हैं कि बोरोइंग और वो सारी चीज़ें कैसी है। रिजर्व्स की बात करें 2020 मार्च क्वार्टर की यहाँ पर बात चल रही है, तो रिजर्व सरप्लस यहाँ पर two thousand five hundred twenty four crore twenty five crore का रिजर्व देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर हम नीचे की बात करें बोरोइंग्स की, तो बोरोइंग्स आप लोगों को आ, ओके, तो बोरोइंग्स इसके अंदर दिख, देखने को नहीं मिल रही है, वो आप लोगों को आगे मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पर से हम बात की जाए डेट की, तो यहाँ पर बोरोइंग बहुत ज़्यादा कम कर रही है कंपनी। यहाँ पर आप लोगों को मैं इसके बोरोइंग्स के बारे में बता देता हूँ। तो देखो बोरोइंग्स पहले बहुत ज़्यादा तीन हज़ार, उसके बाद यहाँ पर से दो हज़ार कर दी गई, दो हज़ार, उसके बाद उन्नीस सौ, उसके बाद अभी आठ सौ करोड़ रुपए के आसपास, आठ सौ नौ सौ करोड़ रुपए के आसपास बोरोइंग है। कंपनी कंटिन्यू अपना जो रिजर्व को रिजर्व को बढ़ा रही है, ये एक, एक अच्छी बात है। कंपनी का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस देखे, इसका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न देखे, तो इसमें मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें देखने को मिल रही है। कांस्टेंट शेयर होल्डर से मतलब प्रमोटर से अपना शेयर को बढ़ाते जा रहे हैं, शेयर की वैल्यू बढ़ाते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और यहाँ पर से हम बात करें तो इसका जो टेक्सटाइल का बिजनेस है, इसके कंपेयर में जो पीयर्स होते हैं उसके अंदर ये सेकेंड नंबर की कंपनी है। कंपनी का जो बिजनेस मॉडल बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अभी थोड़ी बहुत चार्ट पैटर्न की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर ये जो कंपनी है अब अभी थोड़े दिन पहले मतलब दो दिन पहले आ, ये हर बार आप लोग ये चीज़ नोटिस करना, उसकी फिफ्टी फिफ्टी डी एम ए के पास आती है जब भी, उसके बाद यहाँ पर अच्छी खासी रैली देखने को मिलती है। तो यहाँ पर भी सेम सिचुएशन है, देखो फिफ्टी डी एम ए के पास आई है कंपनी और उसके बाद यहाँ पर से रैली देखने को मिली। अगेन फिफ्टी डी एम ए के पास आई, उसके बाद बहुत ही बड़ी रैली देखने को मिली थी, आप लोग देख सकते हो बहुत ही बड़ी रैली। और अगेन आप लोग यहाँ पर भी देखोगे तो यहाँ पर भी आप लोगों को सेम सिचुएशन देखने को मिलती है। तो ये सारी की सारी सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए आप लोगों को ये कंपनी फिर से फिर से 50 या 200 डीएमए के आजू बाजू में देखने को मिलती है, तो आप लोग बाइंग कर सकते हो, कोई दिक्कत रहने नहीं वाली है। और कंपनी अच्छी है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है इस कंपनी का, तो ये चीज़ कोई दिक्कत वाली मेरे को देखने को नहीं मिल रही है। तो बस फिर आज के लिए इतना। आप लोगों की वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। और आप लोग अभी इस कंपनी को छोड़ दो यार, कभी भी अभी देखो टाइम गया, Trident का टाइम गया है, अभी आप लोग इस कंपनी में पड़ो मत। और आप लोगों को अच्छी वैल्यूएशन के ऊपर मिल जाती है फिर से, तो आप लोग फिर से बाइंग कर सकते हो, ठीक है। और ऐसा हो भी सकता है कंपनी के ऑपरेटर, कंपनी के जो काम करने वाले ऑपरेटर्स होते हैं वो ऑपरेट करे वो शेयर को, तो थोड़ा बच के रहना है, ठीक है। तो बस गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे में। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye.